एक गाव में एक लड़की थी, बहुत सुन्दर थी, वहां से के राजा गोजर रहे थे, राजा ने उस लड़की को देखा, वो राजा नया राजा था, बिल्कुल नया युवा, अभी अभी उसके पिता ने उसको राज गद्धी पर विठाया, तो वो नगर का भ्रमन करने निकला, तो एक सुन्दर सी लड़की पर उसकी नजर पड़ गई, बहुत सुन्दर थी, तो राजा ने अपनी पाल की रोकी, और राजा ने उस लड़की से कहा, कि मैं तुम्हें रानी बनाना चाहता हूँ, तुमसे विवाह करना चाहता हूँ, क्यों, क्योंकि तुम सुन्दर हो, लड़की ने कहा, मुझे एक महने का वक्त चाहिए, एक महने बाद आप मुझसे विवाह कर लेना, राजी हो गया, राजा राजी हो गया, चलो एक महने बाद सही ठीक है, उस लड़की ने एक माह में, ना भोजन करती है, ना ठीक से पानी पीती है, भोजन करन इने में तो शरीर के सारा मांस सूख गया हड़ी हड़ी रह गई अब एक माहबाद वो राजा फिराया उसी घर में बोला कि चलो लड़की से विवाह कराओ तो लड़की का पिता बाहर निकला बोले लड़की अंदर है आप जाके विवाह कर लो अंदर जाकर देखा बिस तरभिन भिना रही थी बड़ी गंदी सी हो गई थी बत सूरत हो गई थी राजा ड़ गया हमने यह लड़की को थोड़ी पसंद किया था वो संदर सी जो लड़की थी वो कहां गई हमें उससे विवाह करना था उस लड़की ने कहा मैं ही वो लड़की हूँ आपके जाने के बीमार पड़ गई और बीमार होने पर मेरी ये हालत हो गई राजा नाख पकड़ के भागा वहां से बड़ी दुरगंद आरही है तुमारे पास अब नहीं करेगा साधी भूलिया मैं साधी वाद नहीं करता तुम से कह रहा था तुम बहुत सुंदर हो, तुम से प्यार हो गया है बात निकल कर आई कि प्यार लड़की से नहीं हुआ था लड़की की सुंदर्ता से हुआ था आज समाज के लड़के भी ऐसे ही अपना नुकसान कर लेते हैं आज बहुत सारी लड़कियां प्रैम कर लेती हैं किसी लड़के से कोई लड़का प्रैम कर लेता है किसी लड़की से हम तुमसे बेहत प्यार करते हैं बहुत प्यार करते हैं ये तुमारा लड़कपन है बच्चो तुम्हें कोई प्यार व्यार नहीं हुआ तुम तो जानते भी नहीं कि प्यार की परिभासा क्या होती है प्रैम की परिभासा साइद किसी को पता हो कि प्रैम क्या होता है जैसे वो राजा उस लड़की को छोड़ कर वापस आ गया ऐसे कोई आप से कहे कि मैं तुम से प्यार करता हूँ तो मेरी बेहन बेटियो आपसे कहता हूँ कोई आपसे प्यार नहीं करता आपकी सुन्दरता से प्यार करता है यदि उसे आपसे प्यार हो गया तो आप सुन्दर हैं इसलिए तो हुआ नहीं तो कोई काली सी लड़की जो मंदिर के बाहर भीख मांगती है उस लड़की से तो कोई लड़का नहीं कहता मैं तुमसे प्यार करता हूँ भीक मागने वाली लड़की बिल्कुल काली का लूटी हो उससे कोई प्यार करता है पर कोई सुंदर हो जाए सुंदर हो तो प्यार करने वालों की भील लग जाती है इसका अर्थ यही है कोई भी तुमसे प्यार नहीं करता प्यार तुमारे सरीर से है यही वासनाएं है उन वासनाओं को आजकल लोग प्रेम कहते हैं आजकल के नौजवान बच्चे जो पढ़े लिखे हैं जो YS IPS बनना चाहे रहे हैं इस लेवल के बच्चे आजकल आप लोग अपनी वासनाओं को ही प्रेम समझने लग गए है आजकल के लोग अपनी वासनाओं को ही क्या मानने लग गए है प्रेम प्रेम वासना नहीं है मरी म प्रेम का नाम क्या है प्रेम है त्याग गोपियां वरंदावन में रोती रह गई वरंदावन से मथुरा बहुत दूर नहीं था चाहती तो रोत जाकर के गोपियां भगवान से मिल लेती लेकिन भगोपियां कहती है कि मैं कृष्ण से प्रेम करती हूँ क्रिष्ण जैसे मैं खुश रहना चाहे मैं क्रिष्ण की खुशी में अपने आपको खुश रखोंगी क्योंकि क्रिष्ण यदि मेरे से दूर रहने में खुश है तो मैं दूर रहूंगी मैं पास जाकर उन्हें दुखी नहीं करना चाहती बलिदान का नाम प्यार है, त्याग का नाम प्यार है प्रेम ये होता है हमारे भारत में तमाम मुगलों ने हमारे हिंदू भाईयों को सिख भाईयों को कहा हम तुमारा कतल कर देंगे मुसलमान धर्म अपना लो, मुसलिम धर्म अपना लो उन्होंने कहा हमें मार दो पर हम अपना धर्म नहीं बदलेंगे मर गए, पर उन्होंने अपने धर्म को नहीं छोड़ा ये प्रेम है, अपने धर्म के प्रति कि मैं मर जाओं पर अपना धर्म नहीं छोड़ूंगा आज कल आप देखो ना लड़का लड़की प्रेम के बहाने अपने माबाप को छोड़ देते हैं चलो शादी कर लेते हैं 18 साल की मैं होगी तो मिकीस के हो गए चलो लव मैरिज कोट मैरिज कर लेते हैं आज लड़का लड़की को प्रेम होता है तो यह लव मैरिज कर लेते हैं कोट मैरिज कर लेते हैं और यह अपने इस दुश कर्म का नाम क्या रखते हैं बोलो आज कलके जवान बच्चे अपने इस दुश्कर्म का नाम क्या रखते हैं प्रेम महराजी हम प्रेमी है अरे पागल इन्हें समझाओ कोई ये प्रेम नहीं है प्रेम तो वो था जो हमारे देश के जवान अपने धर्म में मर गए लेकर उन्हें अपना धर्म नहीं छोड़ा वो अपने धर्म के लिए मर जाते हैं पर अपना सनातन धर्म नहीं छोड़ते और आप लोगों ने तो अपने माबाप को भी छोड़ दिया और कह रहे हो प्रेम करते हैं तो क्या प्रेम किसी का दिल दुखाता है मेरी माँ एक लड़का एक लड़की दौनों ने भाग कर शादी कर ली कभी उन्होंने पलट कर देखा कि उनके मावाप के साथ क्या गुजर रही है जिस गली से मा निकलती है लोग कहते इसकी बेटी भाग गई इसका बेटा भाग गया मा रोती है कितने सपने संजोय थी अपनी बेटी के विवाह के लिए कितना सपना संजोया थी अपने बेटे के विवाह के लिए पर बेटे ने सारे सपनों में पानी फेर दिया भाग गए रो रही है मा तुमने प्रेम किया तो क्या प्रैम इसी का नाम है कि तुमने प्रैम करके अपना घर बसा लिया और मा तो वहां रो रो के परिशान है तो क्या प्रैम की तुमारे हिसाब से यही परिवासा है मेरी मा, मेरी बेहनों प्रैम कभी किसी को दुखी नहीं करता प्रैम कभी किसी का दिल नहीं दुखाता यदि आपका प्रैम किसी का दिल दुखा रहा है तो पता चल रहा है कि वो आपका प्रैम नहीं वो आपकी केवल वासनाएं हैं केवल वासनाएं हैं उसे वासना कहते हैं वो तुमारी के वल एक छाय हैं, बस उनकी पूर्ती के लिए आप ये सब कर रहे हैं, ये प्रेम नहीं है, प्रेम दिल नहीं दुखाता किसी को, आहत नहीं करता, एक मा अपने बेटे से प्रेम करें, पर दूसरे के बेटे के गरदन में छूरी चला है, ते समा को प्रेमी तो नहीं कहा जा सकता, प्रेम चाहे अच्छा मैं बताओ मैया प्रेम जो होता है न वह प्रेम प्रेम होता है वह तेरे और मेरे का भेद मिटा देता है प्रेम प्रेम होता है भगवान श्री राम को सव से प्रेम था इसलिए केवट के भी नाव चड़े जटायू पक्षी से भी प्रेम था तो उसके द्वार पी भी गए और शवरी के बेर भी खाए प्रेम था और रावड को मारा तो रावड को राम जी ने इसलिए नहीं मारा के राम जी रावड को दुस्मन मानते थे राम जी जितना प्रेम शवरी से करते थे उतना ही प्रेम रावड से भी करते थे बस भर कितना है कि शवरी भी बदले में प्रेम करती थी और रावड भगवान से पुछास उठा कर देखना, राम जी ने माता सवरी को जो गती दी, वही गती मरने के बाद रावड को भी दी, राम जी के सामने तो शवरी और रावड एक ही है, राम जी ने दौनों की सदगती की न, तो प्रैम किसी का अहित नहीं चाहता, किसी का दिल नहीं दुखाता, और राजकल के बच्चे प्रैम के नाम पर अपने मावाब का दिल तोड़ करके चले जाते हैं, और वो कहते हैं हम प्रैम करते हैं, हम सच्चे प्रैमी हैं, ये तो प्रैम की परिभासा नहीं है, अब आपके हिसाब से आप भले प्रैम की परिभासा ये अपने धंग से करने प्रीजों